मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ, उस काम में लगा हूँ सांप जैसा ही कई वार लोगों को बिच्छू काट लेता है, स्कॉर्पीन और जब दर्द होता है ना तो वो आदमी बताता है कि क्या तकलीफ है, उसको दूसरा जान नहीं सकता, उसकी पेन कितनी होती है पहेंकर पेन होता है, बिच्छू ने काट लिए अब बिच्छू काट लेगा, तो क्या करें? तो ऐसी ही एक और मेडिसिन है, उसका नाम आप लिखके रखिए उस मेडिसिन का नाम है सिलिशिया, S-I-L-I-C-E-A S-I-L-I-C-E-A सिलिशिया, उसके आगे पुटेंसी, उसकी लिखना 200, 200 और ये भी लिक्विट फॉर्म में रखनी है, 5 एमल गर में और इस दवागों को वैसे यूज़ करना है, एक-एक ड्रॉप टंग पे, दस मिनट में तीन बार अब बिच्छू काटता है तो क्या होता है, बिच्छू काटता है तो उसका जो ढंक है ना वो उसको अंदर छोड़ देता है, वो ढंक है वो पेंट करता है बिच्छू काटे और डंक को बाहर निकाल ले तो कोई फरक नहीं पड़ता, लेकिन काटके वो जो छोड़ देता है अंदर, उसमें सारी तकलीफ आ जाते हैं तो अब उस डंक को बाहर निकालना और यह आसान काम नहीं है, डॉक्टर के पास जाएंगे, वो कट करेगा, चीरा लगाएगा, फिर खींच के निकालेगा, उसमें ब्लीडिंग भी बहुत होगी, तकलीफ भी बहुत होगी, यह मेडिसिन अतनी बहतरीन मेडिसिन है, कि आप देखेंगे कि वो डंक अपने आप निकल के बाहर आजाएगा, और अपने आप ही आजाएगा, जिस रास्ते से वो अंदर गया, उसी रास्ते को फाड़के वापस आजाएगा, और आप हाथ से उठाके रख दीजे, और वो पेशिन कहेगा, दर्द गायव हो गया बिल आएगे, ये मेडिसिन मिट्टी से बनती है, ये जो नदी की मिट्टी होती है न, नदी की मिट्टी जिसमें थोड़ी बालू रहती है, उसी से ये मेडिसिन बनती है, और बिच्छू काटने के लिए बहुत अच्छे से काम आती है, वैसे हम लोग इस मेडिसिन को और भी ब परस जाती है उस समय भी ये मेडिसिन आप ले लीजे वो सुई को बाहर निकाल देगी तो सिलाई मशीन में काम करते समय हाथ में सुई घुस गई हो तूट गई हो काटा लग गया हूँ very good काच लग गया हूँ very good अब तो आपका माइड चलने लगा बहुत अच्छा यह मेरे लिए बड़ी खुशी की बात है कि आपका माइड ऑपरेशनल हो गया कौज है जी वो क्या होता है या किया है यह यह सब यह यह कर दो की ने काट लिया हो यह सब जो काटने वाले अंदर जो छोड़ देते हैं वो सब के लिए आप इसको यूज करें बहुत तेज पेंट रिलीवर है और जो कुछ अंदर छूटा हुआ है उसको बाहर निकालने के बढ़े से हम लोग बहुत सीरियस केसिज में भी इसको यूज करते हैं पुटेंसी उसकी बहुत बढ़ जाती है जब किसी को गोली मारे कोई गोली लग जाए सपोज और गोली ऐसे स्थान पर लगे जहां ऑपरेट करके निकालना मुश्किन हो यह जो ग्रोइंब पार्ट होता है ना हमा और कई बार गोली ऐसे रीजन में लग जाए सपोज लीवर रीजन में या तो भी नहीं निकाल सकता है लाइक प्रमोद महाजन आपको मालूम है तब उस समय हम इसी मेडिसिन को यूज करते हैं और इस मेडिसिन की हाईयर पुटेंसीज वन एम टैनेम में हम तीन खुराक द आप मत करिए उसको मैं सिर्फ आपको जानकारी दे रहा हूं आप जितना कर सकते हैं उतना मैं बोल रहा हूं बिच्छू काटने के लिए सुई फस गई है उसके लिए क्योंकि गोली वाले में आप मत जाईए वो डॉक्टर के लिए छोड़ दी आप मैं जानकारी के लिए क कई वार आर्मी में मेरे बहुत सारे दोस्त हैं वार जब होती है ना अभी कार्गिल्ड वार हुई थी तो हमारे बहुत सारे दोस्त जो आर्मी में हैं उनको गोलियों के छर्रे घुस गये किसी को बैक बोन में घुसे हुए थे किसी को ग्रॉइन प्रीजन में थे और डॉक पर दिल्ली में तो पांच ही रुपई की आती है और उतनी मेडिसिन में आप कम से कम 50 से 100 लोगों का बला कर सकते विच्छू काटने के लिए दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें फिर लाइक, कमेंट और शेयर करें और हाँ, हमारा Android एप डाउनलोड करना ना भूलें